Hey hi guys, welcome back to my channel. मैं हूँ rachna और चटपटे में आपका स्वागत है। आज की रेसिपी है बहुत ही मज़ेदार, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और मैं एक बहुत ही अच्छे से रेसिपी लेकर आई हूँ। यहाँ मैंने लिया है चार चम्मच बेसन को चाल कर फिर मैंने लिया है, यहाँ मैं डाल रही हूँ छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ी सी गरम मसाला पाउडर, स्वाद अनुसार नमक। ये सब डालने के बाद मैं इसमें चार चम्मच बेसन में छः चम्मच पानी डालकर मैं इसकी एक अच्छी सी घोल तैयार कर लेती हूँ। ध्यान रहे कि जो बैटर है वो हल्का थिक होना चाहिए, क्योंकि जिस रेसिपी की तरफ हम चल रहे हैं उस रेसिपी में बैटर हमें थिक चाहिए। ये इसकी देखिए, ये है इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए। मैं आटा पहले से मिला ली थी, तो मैं यहाँ पे दो लोइयाँ काट रही हूँ जिसकी रेसिपी मैं दिखाने वाली हूँ। तो ये मैंने दो लोइयाँ काट लिया। अब इसकी हम एक गोल गोल और बड़ी सी चपाती की तरह इसको बेल लेंगे। हल्का पतला होना चाहिए। तो इसमें सूखा आटा लगा लगा कर मैं इसे ये देखिए बेल ले रही हूँ। तो थोड़ी बड़ी रोटी हमें चाहिए। ये रोटी बनके हो गई तैयार। अब मैं इसे रख देती हूँ एक थाली में और एक और रोटी मैं साथ में बेल लेती हूँ। ये मैंने रोटी बेल लिया। आटा आपने लगाना है वैसा ही जैसे कि एक नॉर्मल सा चपाती के लिए आटा मिलाते हैं, वैसे ही मैं आटा मिला ली हूँ। रोटी मैंने बेल लिया। अब मैंने यहाँ पे गैस पे तवा रख दिया था। तवा हो गया है गरम। फ्लेम रहेगा यहाँ पे हमारा मीडियम टू लो। थोड़ी सी रोटी सिक जाए तो मैं इसे पलट देती हूँ। फ्लेम बिल्कुल भी हाई नहीं रखना है। इसमें फॉर्क की मदद से इस तरीके से मैं छेद कर दे रही हूँ ताकि रोटी है ना फूले ना, और इसे बारी बारी से पलट लेती हूँ। अब मैं इसमें लगा रही हूँ तेल। आप चाहे तो बटर लगा सकते हो। तो मैं यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। मैंने इसमें अच्छे से लगा दिया, कंजूसी नहीं करनी है। पलट देती हूँ और इस साइड भी बढ़िया से तेल लगा देती हूँ। अभी हमने इसे क्रिस्प करना है, जिसके लिए मैं ये वाली कलछी से इसे प्रेस कर करके और क्रिस्प करूँगी। तो इस तरीके से जो नीचे की साइड है वो थोड़ी क्रिस्पी हो जाएगी। अब दोनों साइड मैं इसे इस तरीके से कर लेती हूँ।
ये पलट लेंगे इसे। और अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ जो घोल हमने तैयार किया था, वो घोल मैं इसमें डाल ले रही हूँ। घोल बहुत ही अच्छे से डालना है और रोटी के हर तरफ उसको फैलाना है। रोटी पे पूरी घोल की जो लग जाना चाहिए, लेप लग जाना चाहिए। ये फैला लिया। अब मैं इस पे डाल रही हूँ हल्का सा प्याज और हरी मटर, जो सब्जियाँ इजीली अवेलेबल हो और थोड़ी सी कच्ची भी खाई जा सके, वही सब्जियाँ हमने इसमें डालनी है। ये स्प्रिंकल हो गया और अभी मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। तो मुझे तीखा बहुत पसंद है तो मैं तीखा ज़्यादा कर रही हूँ, आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। अब मैं इसे थोड़ी सी प्रेस कर देती हूँ। प्रेस करने से क्या होगा, जो सब्जियाँ मैंने मिलाई हैं वो थोड़ी सी बेसन में अच्छे से स्टिक कर जाएंगी, तो इजी होगा ये पलटने में भी। अब मैं इसे पलट देती हूँ। ये देखिए नीचे का साइड तो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हो गया है। इसे भी मैं प्रेस कर लेती हूँ ताकि जो सब्जियाँ हैं वो और अच्छे से सेट हो जाएँ। वापस पलट लेती हूँ। फ्लेम बिल्कुल बढ़ाना नहीं है, इस बात का ध्यान रखें। ये जो मेरा नाश्ता है ये बन के हो गया है तैयार। तो मैं इसे निकाल लेती हूँ एक प्लेट में और जो दूसरी रोटी हमने बेली थी वो मैं इसमें डाल देती हूँ। दोस्तों ये जो नाश्ते की रेसिपी है, अगर आप एक बार ट्राई करोगे ना, मेरी गारंटी है कि आप इसे हमेशा खाओगे। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही नई रेसिपी मैं लेकर आई हूँ आपके लिए। बिल्कुल जो आप वेज रोल, अंडा रोल जो भी खाते हो वो सब फीका पड़ेगा इसके सामने। एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये इसे मैं अच्छे से प्रेस कर लेती हूँ, क्रिस्पी कर लेती हूँ। और अब मैं डाल रही हूँ इसमें घोल। तो घोल लगाने में भी कंजूसी नहीं करें, अच्छे से लगाएंगे घोल अगर तो ज़्यादा उभर के आएगा इसका फ्लेवर। आप चाहो तो किसी भी तरीके का सब्ज़ी यूज़ कर सकते हो, कैप्सिकम यूज़ कर सकते हो, अनियन और मटर तो है ही, खीरा यूज़ कर सकते हो, टमाटर यूज़ कर सकते हो। बट मुझे इतनी सब्जियां अच्छी लगी तो मैं इसमें इतनी सब्ज़ी डाल रही हूँ। थोड़ा सा स्प्रिंकल कर दिया मैंने चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा प्रेस कर दिया इसको। अब मैं इसे पलट लेती हूँ। पलटने के बाद भी थोड़ा सा प्रेस कर लेते हैं इसको। और ये वाला पराठा भी बनके बिल्कुल रेडी है।
अब मैं इसे भी निकाल लेती हूँ एक थाली में और हम देखते हैं नेक्स्ट प्रोसेस। तो ज़्यादा कुछ करना नहीं है, मैं इसे दोनों साइड से मोड़ लेती हूँ। अगर आपको कुछ और ऐड करना है जैसे टोमेटो केचप, चीज़, तो आप ऐड कर सकते हो, बट मुझे ये रेसिपी बहुत ही मज़ेदार ऐसी ही लगी तो मैं इसलिए आपके सामने इस तरीके से ही सर्व कर रही हूँ। ये बाहर से बहुत ही क्रिस्प है और अंदर से थोड़ा सा नरम है, तो खाने में बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगता है। तो आप इसे टमाटो केचप के साथ, हरी चटनी के साथ या चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। मैं तो सबसे ज़्यादा पसंद करती हूँ चाय के साथ खाना, तो मैं इसे चाय के साथ ही खाऊँ खाऊँगी। और आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, आपने ट्राई किया या नहीं किया, और अगर किया तो आपका कैसा बना। इसमें सिर्फ बैटर को हल्का सा थिक रखना है, बस यही कलाकारी करना है इसमें। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।